Hello student, welcome back to the channel. I hope आप सब ठीक होंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप सभी को हैप्पी न्यू ईयर। आपको और आपके परिवार को नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं और मुझे उम्मीद है कि आप मन लगाकर पढ़ाई कर रहे होंगे। तो आज का हमारा टॉपिक है Substitution reaction. तो सीधे चलते हैं टॉपिक की तरफ। तो सबसे पहले हमें सब्स्टिट्यूशन वर्ड का मतलब समझना पड़ेगा। तो आपने अपने स्कूल में देखा होगा, जब आपके कोई टीचर एब्सेंट रहते हैं तो उनका पीरियड लेने के लिए जब कोई दूसरे टीचर आते हैं तो उन्हें हम Substitute टीचर कहते थे। तो इसका मतलब यही है कि किसी एक चीज़ के एब्सेंट में जब दूसरी चीज़ उसकी जगह ले लेती है तो उसे ही हम सब्स्टिट्यूशन कहते हैं। तो अब देखते हैं कि Substitution reaction क्या होती है। In this reaction there is a direct displacement of an atom by another atom. तो मतलब कि जो एक एटम है जिसने अपनी जगह ली हुई है पहले से, उसको जब एक दूसरा एटम आके उसको हटा देता है उसकी जगह से, उसी रिएक्शन को हम क्या कहते हैं, Substitution reaction कहते हैं। तो अब एग्जांपल के साथ समझ लेते हैं। यहाँ पर हमारे पास तीन कंपाउंड है, ए, बी और सी। ए और बी के बीच में है कोवेलेंट बॉन्ड। तो अब यहाँ पे क्या हुआ, जो सी कंपाउंड है उसने बी को Substitute कर दिया। Substitute मतलब सी ने बी को उसकी जगह से हटा दिया। जब इनकी रिएक्शन हुई तो यहाँ पे बी यहाँ पे पहले था, अब यहाँ पे कौन आ गया, सी, और यहाँ पे बी हो गया साइड। यहाँ पे पहले बी था, उसकी जगह आ गया सी, और जहाँ पे सी था वहाँ पे चला गया बी। यही है आपकी Substitution reaction. अब देख लेते हैं कुछ कंपाउंड्स के साथ। यहाँ पे हमारे पास C H three H plus C L two. अब यहाँ पे सी एच थ्री और एच के बीच में बॉन्ड है, तो जब इनकी रिएक्शन होगी तो यहाँ पे सी एल टू, हमारे पास दो सी एल हैं, तो यहाँ पे एक सी एल क्या करता है, इस हाइड्रोजन को Substitute कर देता है, उसकी जगह से हटा देता है और खुद यहाँ पर आके बैठ जाता है C H three C L plus H C L. क्योंकि हमारे पास दो एच सी एल थे, एक ने हाइड्रोजन को Substitute कर दिया और एक हाइड्रोजन के साथ मिलकर हाइड्रोक्लोरिक एसिड बना दिया।
तो अब
देख लेते हैं Substitution reaction के types. Depending on the attacking species. Attacking species का मतलब कि उस कंपाउंड पे कौन सी चीज़ अटैक कर रही है उसको Substitute करने के लिए। Depending on the attacking species there are three types of substitution reaction. तो जो मेनली Substitution reaction होती है वो होती है तीन टाइप की। पहली है इलेक्ट्रोफिलिक Substitution reaction, दूसरी है न्यूक्लियोफिलिक Substitution reaction, तीसरी है फ्री रेडिकल Substitution reaction. तो देखते हैं सबसे पहले इलेक्ट्रोफिलिक Substitution reaction.
तो देखते हैं electrophilic substitution reaction. Electrophilic substitution reaction से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि इलेक्ट्रोफाइल क्या होते हैं। इलेक्ट्रोफाइल वो स्पीशीज़ होती हैं जो कि इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होती हैं। इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट का मतलब जिनके पास की इलेक्ट्रॉन्स की कमी होती है उनको हम इलेक्ट्रोफाइल कहते हैं। अगर आपको इलेक्ट्रोफाइल्स पे एक सेपरेट video चाहिए तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट्स में बता सकते हैं।
कहते हैं।
These reaction are brought up by an electrophile, मतलब कि वो Substitution reaction जिसमें कि इलेक्ट्रोफाइल किसी दूसरे कंपाउंड को Substitute करता है उसी को हम कहते हैं इलेक्ट्रोफिलिक रिएक्शन। तो इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास है बेंजीन प्लस NO2 plus, इसका मतलब ये एक इलेक्ट्रोफाइल है, ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, ये एक इलेक्ट्रोफाइल है।
तो यहाँ पे हुआ क्या, जो NO2 इलेक्ट्रोफाइल है ये अटैक करेगा बेंजीन के हाइड्रोजन पे, ठीक है। जो बेंजीन है उसका जो रासायनिक सूत्र होता है वो होता है सी सिक्स एच सिक्स।
मतलब कि छः कार्बन और छः हाइड्रोजन। तो यहाँ पे हुआ क्या, यहाँ पे का जो हाइड्रोजन था वो NO2 ने Substitute कर दिया, उसको हटा दिया और खुद उसकी जगह पर आ गया। जब भी Substitution reaction किसी इलेक्ट्रोफाइल द्वारा दर्शाई जाएगी तो उसे हम बोलेंगे इलेक्ट्रोफिलिक Substitution reaction.
तो गया और
तो अब देख लेते हैं nucleophilic substitution reaction. These reaction are brought up by a nucleophile. जब भी Substitution reaction किसी न्यूक्लियोफाइल द्वारा दर्शाई जाएगी तो उसे हम कहते हैं न्यूक्लियोफिलिक रिएक्शन। तो अब एग्जांपल के साथ समझ लेते हैं। यहाँ पर हमारे पास है OH माइनस जो कि एक न्यूक्लियोफाइल है, प्लस आर एक्स, जहाँ पे X का मतलब है हेलोजन फैमिली। हेलोजन फैमिली के अंदर फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन ये एलिमेंट्स आते हैं। तो जब इसकी रिएक्शन होगी तो जो OH है, जो न्यूक्लियोफाइल है, वो X मतलब कि हेलोजन फैमिली को क्या कर देगा, रिप्लेस कर देगा, उसको Substitute कर देगा और खुद वहाँ पर आके बैठ जाएगा। तो हो जाएगा R O H plus X minus. इसका मतलब कि इसने हेलोजन को क्या कर दिया, Substitute कर दिया। तो अब हेलोजन फैमिली में से कोई भी एक एलिमेंट ले लेते हैं। मैंने यहाँ पर क्लोरीन ले लिया, तो इसमें भी सेम जो ऊपर रिएक्शन हुई वही यहाँ पे भी होगी। यहाँ पे क्या होगा, जो OH है हमारे पास न्यूक्लियोफाइल है, वो क्लोरीन को क्या कर देगा, Substitute कर देगा और खुद वहाँ पर आ जाएगा और क्लोरीन को वहाँ से साइड कर देगा। आप अपने नोट्स में एक चीज़ ऐड कर सकते हैं कि ये जो रिएक्शन है ये ज़्यादातर एल्काइल हैलाइड द्वारा दिखाई जाती है। एल्काइल हैलाइड क्या होते हैं, आर एक्स. आर एक्स के फॉर्म में जब भी कोई कंपाउंड होता है तो उसे हम एल्काइल हैलाइड कहते हैं। तो ये हो गई आपकी न्यूक्लियोफिलिक रिएक्शन।
तो अब देख लेते हैं।
देख लेते हैं फ्री रेडिकल Substitution reaction. इस रिएक्शन की डेफिनेशन भी पिछली दो रिएक्शन की जैसी होगी, आप देखकर उसे लिख सकते हैं। तो इसका भी एग्जाम्पल देख लेते हैं। सी एच थ्री और एच, यहाँ पे दो सी एल टू हैं, एक सी एल क्या करेगा, हाइड्रोजन को Substitute कर देगा और उसकी जगह ले लेगा और यहाँ पे हमको मिल जाएगा हाइड्रोक्लोरिक एसिड। तो देखो ये वही एग्जाम्पल है जो मैंने आपको स्टार्टिंग में दिया था Substitution reaction को समझाने में। यही एग्जाम्पल आपका फ्री रेडिकल Substitution reaction को समझने में भी मदद करता है। तो यहाँ पे एक इसका इंपॉर्टेंट नोट है, they mostly showed by alkanes and saturated compound. तो जो सी एच थ्री एच है ये हमारा क्या है, ये एक टाइप का एल्केन है, तो एल्केन से और सैचुरेटेड कंपाउंड द्वारा ये रिएक्शन दिखाई जाती है। सो स्टूडेंट्स आई होप जो भी चीज़ आपको यहाँ समझाई गई है आपको सब कुछ समझ में आया होगा। अगर आप इस video से कुछ भी सीख के जाते हैं तो आप इस video को लाइक कर सकते हैं और चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thanks for watching.